सरल श्वीमद भगवद गीता, गीता चिंतन और बोध, लेखक प्रामचंद जोर्वर दार्शनिक सिद साधक, अध्याय पाच कर्म सन्या सेयोग, कुल श्लोक 29, भाग 19 श्लोक 1, 6 विशे सांक्य योग और कर्म योग का निर्ने, भाग 20 श्लोक 7, 12 विशे सांक्य योगी और क विशे सांक्य योग का निर्ने, भाग 19 श्लोक 1, 6 विशे सांक्य योग और कर्म योग का निर्ने, श्लोक 1 अध्याय पाच, अर्जुन उवाच, सन्यासम कर्मना कृष्ण पुनर योगचा शंससी, यच्छरे या एत्योरेकम तनमे ब्रूही सुनिश्चितम, विशे सन्या और कर्म योग की प्रशंसा करते हैं, फिर दोनों में से कौन सा साधन मेरे लिए निश्चित रूप से हितकारी होगा, वह बताये। वे सत्ता और धन के लिए हत्या करने के लिए प्रेरित होते हैं। ऐसी स्थिती में अर्जुन को पीछे हटना भगवान क्रिश्न को स्वीकार नहीं है। अर्जुन को अभी भी कुछ संदे है, वह इस श्लोक में भगवान से उसके बारे में पूछ रहा है कि हे क्रिश्न। आप कर्म सन्यास और कर्म योग की प्रशंसा करते हैं। फिर दोनों में से कौन सा साधन मेरे लिए निश्चित रूप से हितकारी होगा, वह बताए। अर्जुन अभी भी कर्म सन्यास और कर्म योग को लेकर भ्रमित है। उन्होंने सटीक अंतर नहीं देखा। चाहे युद्ध हो या दैनिक जीवन की बहसे। जब इस तरह के विवाद बढ़ जाते हैं तो विवाद में शामिल व्यक्ति के मन में भी इसी तरह का भ्रम पैदा हो जाता है। चाहे वह कितना भी बुद्धिमान और ज्यानी क्यों न हो, वह अपने आपको इस अजीव उल्जन में पाता है। उसके लिए सही लोगों का सहयोग मिलने पर ही वह व्यक्ति अपनी दुविधा से बाहर आएगा। आन्य था, वही या तो बिना सोचे समझे दूसरों को मारने के लिए तयार हो जाता है या खुद आत्माहत्या कर लेता है। इसलिए परिस्तिती को देखते हुए सही व्यक्ति की संगती करनी चाहिए जो हमें ऐसी कठिन परिस्तिती से बाहर निकाल सके। प्रिश्न अर्जुन के लिए महत्वपून हैं। अब वह उसे बचाने जा रहे हैं, उसे इस ध्रम से बाहर निकाल रहे हैं। बोध, मानव जीवन एक युधक्षेत्र है। हम चाहें या न चाहें, लेकिन हमारे आसपास इतने मुख्याविहीन लोग लगातार रहते हैं कि वे न चाहते हुए भी हमारे जीवन में संधर्श, लड़ाई जगडे की ऐसी स्थिती पैदा कर देते हैं। इसके अलावा अगर वे लोग पती, पत्नी, बच्चे, भाए, माता-पिता ऐसे बहुत करीब हैं, तो उनसे लड़ना उतना आसान नहीं है जितना लगता है। दुनिया से लड़ना बहुत आसान है, उन्हें जज़ करने और रिष्टा तोड़ने में एक पल की भी देर नहीं लगती। समंजस में है कि क्या सही है और क्या गलत। ऐसे में जरूरत है एक ऐसे जीवन साथी की जो आपका सही मार्ग दर्शन कर सके। ऐसा कोई मिल जाए तो इससे निकलने का रास्ता मिलने की उम्मीद है। नहीं तो कोई भायानक हादसा होने की संभावना है। इसलिए 5. श्री भगवान उवाच। सन्यास, कर्मयोग शचनी, श्रेय सिक्रावुभो। तयोस्तु कर्म सन्यासात कर्मयोगो विशिश्यते। विश्य, सन्यास पर निश्काम कर्म योग की श्रेश्थता का वर्नन। अनुवाद, श्री भगवान ने कहा, कर्म सन्यास और कर्म यो कर्म सन्यास ग्रहन करना है या कर्म योग का अभ्यास करना है। शुद्र कर्म करना बहुत हलका माना जाता है। लेकिन कर्म सन्यास और कर्म योग दोनों ही मनुष्य का परम कल्यान अर्थात इश्वर प्राप्ति है। इसकी तपस्या एक सामान्यक पारिवारिक, संसारिक व्यक्ति के लिए अभ्यास करना कठिन है. क्योंकि समाज, परिवार इस संसार में रहते हुए अनिक कर्म किये बिना काम नहीं चलता. समाज को धारंग करके परिवार को धारंग करके निरलित भाव से सभी कर्म करने पढ़ते हैं इसे कर्मयोग कहते हैं एक बार जब इस कर्म योग में रहने की आदत हो जाती है, तो व्यक्ति सभी के सहयोग से, निश्क्रिय भाउ से सभी के लिए अपने सभी कर्म करने लगता है। जोडता है, समाज परिवार संसार में रहना बहुत आसान है, लेकिन उनके बिना अकेले भगवान के चिंतन और ध्यान में खड़े होकर जीवन व्यतीत करना बहुत मुश्किल है, ऐसा कर्म सन्यास लेने वाले व्यक्ति ने यथाशिग्र परमात्मा को प्राप्त कर लिया है, वह आत्मग्यानी है, इश्वर को छोड़कर, देवत्वा को छोड़कर उसे सारा संसार नश्वर लगता है, अता वह किसी भोतिक साधन में आसक्त नहीं होता, इसलिए भगवान अर्जुन इस श्लोक में कर्म सन्यास और कर्मयोग के भेद को समझा रहे हैं, कर्म सन्यास औ अपने सांसारिक अस्तित्व का ख्याल रखते हुए धीरे-धीरे परमात्मा की खोच कर सकता है, इसके लिए विभिन प्रकार की नवविद भक्ती का सहारा लिया जा सकता है, हम अपने सांसारिक कर्तव्यों को आत्मस सयम के साथ जिस तरह से भी आसान पाते हैं, कर सकते हैं और अंतता भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। वे अस्तित्व से मुक्त हैं, वे स्वत अंत्र हैं। यह मार्ग कर्म योग से भी कठिन है। श्लोक तीन अध्याई पाच यह यह सन इत्य सन्यासी यो न द्वेश्टी न कांक्षती। निर्द्वन्द वो ही महाबहो सुख बंधात प्रमुच्छिते। विश्य, निश्काम कर्म योग की सराहना। अनुवाद, हे अरजुन, जो मनुष्य किसी से द्वेश नहीं करता और किसी से कोई अपेक्षा नहीं रखता, कर्मयोगी को सदर्व सन्यासी मानना चाहिए। क्योंकि जो मनुष्य क्रोध और द्वेशादी के द्वेश से मुक्त है, वह सुख से संसार के बंधनों से मुक्त हो जाता है। जीवन के हमेशा दो पहलू होते हैं, एक अच्छा है और दूसरा बुरा है, लेकिन मनुष्य केवल अच्छे पक्ष के बारे में सोचता है, वह केवल उससे जुड़ा हुआ है, उससे ही जुड़ता है, इसलिए उससे सुख से आधिक दुख की प्राप्ती होती है, वह अभास हो गया होगा कि दुख में भी आनंद होता है, एक अलग चेतना होती है, इसलिए वे निरंतर उदासी के साथ जीते हैं, हम दुखी है तो अपना दुख व्यक्त करते रहें, दुनिया हम पर दया और करूना दिखाती है, आपका ध्यान रखती है, इन लोगों ने दे देते हैं, इसलिए दुनिया में दो तरह के लोग जादा देखने को मिलते हैं, एक वह है जो निरंतर सुख में रहना चाहता है और दूसरा वह जो निरंतर दुख और दर्द में रहना चाहता है, इसलिए लोगों के बीच विवाद होता है, बहसे होती है, सुखी लोग इन स्वभाव प्रकट नहीं होता। ये सबी क्रियायम मन के स्तर पर होती है। वो हर किसी की तरह ही मानसिक्ता जीने की कोशिश करता है। लेकिन इन दोनों स्वभावों को जानकर परिस्थिती को देखकर धर्य और तच्थता से जीवन जीता है। वास्तव में एक बुद्धिमा द्वेश नहीं करता और किसी से कोई अपेक्षा नहीं रखता, उस कर्मयोगी को सदर सन्यासी मानना चाहिए। क्योंकि जो मनुष्य क्रोध और द्वेश आदी द्वंधवों से मुक्त है, वह सुकपूरवक संसार के बंधनों से मुक्त हो जाता है। बोध, प्रोध, पेश मनुष्य के हत्यारे हैं, वे उदास हैं, उन्होंने मनुष्य को कभी सुखी और संतुष्ट नहीं रहने दिया। जब कोई व्यक्ति जीवन के सभी द्वंधवों को पार कर लेता है और एक तटस्त, अनासक्त, अवलोकन करने वाली भावना के साथ रहता है, तो केव कर्मयोगी ही सच्चे अर्थों में सन्यसी बन जाता है, एक तपस्वी अपने जीवन काल में ही सच्ची मुक्ति का आनंद ले सकता है, वे अकेले ही सभी भ्रमों को पार कर सकते हैं और सरवोचा आत्मा के नित्यानंद में स्थापित हो सकते हैं, वह इस रोमान्चक जीवन के बारे में भूल जाता है, जीवन से उसका लगाव समाप्त हो जाता है, वह जो भी कर्म करता है, उसे वह केवल ईश्वर की क्रिया ही समझता है, इसलिए सुक उसे प्रसंद नहीं करता और डैक उसे दू, खा नहीं दे सकता, क्योंकि वह आसक नहीं है, उन कर्मों से आसक श्लोक चार और पाच अध्याय पाच। दोनों में से किसी एक किस्थान पर भी पूरी तरह सिस्थित है, वो परमात्मा को प्राप्त करता है जो दोनों का परिणाम है। हमारी आत्मा इस धर्ती पर निरंतर भटक रही है, तरह तरह के जीव जन्म लेते रहते हैं, अर्थात यह भिन-भिन योनियों में भ्रमन करता रहता है, इस धर्ती पर प्रतेक जीव को सुख और दुख के द्वंद्व में निरंतर आना जाना पड़ता है, शाश्वत सच्ची मुक्ती कभी नहीं होती, हर पल वह अंगिनत सुख दोखों का अनुभव करता है, मनुष्य सभी जानवरों में सबसे बुद्धिमान है, वह प्रयास से उन सुखों को आसानी से पार कर सकता है, वे प्रयतन दो प्रकार के होते हैं, एक ज्यान और दूसरा कर्म, जो लोग ज्यादा सोचते हैं, अधिक ध्यान, चिंतन, अध्ययन से उन्हें ग्यान प्राप्त होता है, इस प्रिया को अध्यात्म में ध्यान कहा जाता है, उस अग्यात देवियर शक्ती पर अपने विचारों को केंडरित करना और उन विचारों से उसकी खोच करना ही ध्यान क आपका अंतिम गंतव्य है, सन्यास ग्यान, सांक्य अलग अलग शब्द हैं, लेकिन उनका मूल अर्थ एक ही है, यही ग्यान योग है, साथ ही यह रास्ता सभी के लिए सुविधा जनक नहीं है, जिनके विचार ध्यान, चिंतन, अध्ययन में एकाग नहीं है, वेशारीरिक कर करके और निश्काम कर्म को अपना कर ईश्वर के इस परमधाम तक पहुँच सकते हैं, कर्म योग मनुष्य के लिए वहां तक पहुचने का एक और तरीका है, साधारन लोगों को फर्क पड़ता है, लेकिन जो वास्तविक ज्यानी हैं, जिन्हें हम पंडित कहते हैं, वे इ इन विशेशगित जानकार पंडितों को पता है, इसलिए वे इसमें अंतर नहीं करते, भगवान ने यहां मूर्क शब्द का प्रयोग केवल उनके लिए किया है, जिन्हें इसकी जानकारी नहीं है, ये वे लोग हैं जो मूल सिध्धान्त को त्याक कर, बिना कुछ जाने उ उस पर बहस करके अपनी बुद्धि मत्ता का प्रदर्शन करते हैं, सथी बाते सुनने, देखने, पढ़ने से वे विद्वान बन जाते हैं, भगवान ने उनके लिए मूर्क शब्द का प्रयोग किया है, ये वो लोग हैं जो समाज में भरम पैदा करते हैं, वे लोगों को गुमराह करते हैं, ज्यान हो या कर्म, योग की परम उपलब्दी परमात्मा की प्राप्ती है, जिस प्रकार दही जमने के बाद नवनीत हाथ में आ जाती है, उसी प्रकार ज्यान और कर्म की निश्वल साधना पूर्म होने पर उन पुनियत्माओं को अंतमि मुक्ती, मोक् निश्काम कर्म योग के बाद इश्वर की प्राप्ती होती है, वह जो कुछ भी करता है, वह परमात्मा को समझने लगता है और उस निशकाम कर्म योग के माध्यम से परमात्मा को प्राप्त करता है। यद्यपी दोनों मार्ग भिन हैं, तथा पी दोनों का अंतिम लक्षे केवल परमात्मा को प्राप्त करना ही है। मुक्ति या मोक्ष दोनों का लक्षे है। श्लोक 6 अध्याई 5 सन्या सस्तु महबाहुर्दू, खमाप्तु मयोगत। योगयोग तो मुनिरब्रम नचिरेनाधी गच्छती। विश्य, निश्काम कर्म योग की तुलना में सांक्य योग साधना की कठिनाए। अनुवाद, किन्तु हे अर्जुन, कर्म योग के बिना मन, इंद्रियों और शरीर के सभी कार्यों में कर्म का त्याग करना कठिन है। और जो कर्म योगी भगवत स्वरूप का चिंतन करता है वो हति शीग्र परब्रम परमात्मा को प्राप्त करता है। चिंतन, मन, इंद्रिया और शरीर मनुष्य को सुखों में बांधे रखते हैं। अपने विश्यों में फंसा रखते हैं। उनी के कारण मनुष्य जग में अटका हुआ है। संसार का मोह शीग्र नहीं छूटता। बाल्यावस्था के बाद मनुष्य प्रोणावस्था में प्रवेश करता है। तब वह विकारों से घिर जाता है। उसका शारीरिक सुख के लिए संधर्श शुरू हो जाता है। फिर उसकी शादी हो जाती है। एक संगत साथी चुनता है। घर बसाओ। घर में तरह तरह की चीजे इकठा करता है। उन चीजों से प्यार हो प्रटन के मुह में फंस जाते हैं, फिर संतान प्राप्ती की इच्छा होती है, जब बच्चे पैदा होते हैं, तो उनकी शिक्षा आजीविका आधी चीजे पीछे चली आती हैं, फिर वे पोते वगरा चाहते हैं, लेकिन मन इन सब सांसारिक बातों से नहीं निकलता, ग्रहस थाश्रम के बाद वानप्रस थाश्रम है, संसार के सुखों को भोगने के बाद उसकी व्यर्थता को समझकर इस संसार के लिए कुछ अच्छा करने की बुद्धी विक्सित करनी चाहिए, लेकिन वह बुद्धी जल्दी नहीं जागरत होती, निश्क्रिय भाव से समाज करना वानप्रस थाश्रम है, लेकिन इस घटना से कोई मुह नहीं मोर रहा है, मन, इंद्रिया और शरीर उसे इससे बाहर नहीं जाने देते, इसलिए मन को नियंत्रित करना बहुत जरूरी है, यही मनुष्य को इंद्रियों के विशयों के मुह में फसाय रखता है, इस नश जीवन के सुख और दुखों से तब तक कोई चुटकारा नहीं है, जब तक कि शरीर के कामोग सुखों को मन से दूर नहीं कर दिया जाता, इसलिए सोच समझ कर वानप्रस थाश्रम में प्रवेश करना चाहिए, ध्रम को छोणो, जो होगा वह कभी टाला नहीं जाएगा, ल जान सारिक कर्मों को त्याक कर कर्मयोगी के रूप में जीवन व्यतीत करना चाहिए, इस शरीर का उप्योग लोगों के कल्यान के लिए किया जाना चाहिए, अब परिवार के लिए संधर्श करना बंद करें, लोग सेवा को ईश्वर की सेवा समझना चाहिए, उसका आनन ल इसी तरह के कर्म करने से कर्म योग की प्राप्ति होती है। परमात्मा के दर्शन होने लगते हैं। मुक्ती का मार्ग मिलने लगता है। मोक्ष का मार्ग शुरू होता है। अगला, जब शरीर ठक जाता है, तब सन्यास होता है। फिर सभी आश्रमों को वर्जित मानकर एक सन्यास में तटस्त रहना सीखें। किसी को बोज होकर या परेशानी बनकर जीना नहीं। उसे एक हरिनाम में अपना शेश जीवन सुख पूर्वक व्यतीत करना चाहिए और अंतिम समय में उसी में विलीन हो जाना चाहिए। यही जीवन का मार्ग है जो मनुष्य के लिए सही है। सुख़ध है। बोद, पहले हम अस्तित्व को प्राप्त करें, सभी सुखों को भोगें, फिर हम परमात्मा की सेवा करेंगे। लेकिन मनुष्य का जीवन इतना चोटा है कि कब छलनी में पानी की तरह हाथ से फिसल जाता है, पता ही नहीं चलता। बात करने से बचपन खत्म हो जाता है, फिर वह इस संसार में फंस जाता है, योवन वही समाप्त हो जाता है, वृधावस्था की ओर बढ़ते हुए भी संसारिक सुखों का मुह मन से नहीं छूटता। समय नहीं बचता फिर इश्वर की सेवा और समाज सेवा कब होगी। जीवन जी कर भी जीवन उसी मुह में फंस जाता है, लेकिन भगवान का स्मरन नहीं होता, बचने का कोई रास्ता नहीं है, जीवन बीट जाने पर भी जीवन इधर उधर अत्रिक्त वासनाव में फसा र लेगी। यह परमपिताते करेंगे। अब तक हमने पंचम अध्याय के श्लोक एक से छे तक सांक्य योग और कर्म योग के निर्णय विश्य को समझाया है। श्री कृष्णारपन मस्तू